Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर bpcl के ऊपर हम बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मेक श्योर कि सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए, ताकि दोस्तों किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिस ना हो। और दूसरी रिक्वेस्ट कि अगर आपको Demat या trading account ओपन कराना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिए भी लिंक ड्रॉप किया गया है। bpcl का शेयर प्राइस अगर आज देखें तो 395 पे ओपन हुआ, 391.50 का लो बनाया और 397.25 का हाई भी बनाया और 26,40,865 टोटल अभी तक वॉल्यूम जनरेटेड है। 394.85 के ऊपर ट्रेड हो रहा है। मार्केट कैप देखिए 85,685 करोड़ रुपए है। भारत सरकार की जो होल्डिंग है इस कंपनी में 52.98% है, लगभग 53% के आसपास। अगर हम इसका 52 वीक लो देखें 331 का है, 331.10 का, और हाई है दोस्तों 503 रुपीज़ का। दोस्तों एक लेटेस्ट अपडेट है, वो इसके रिगार्डिंग है कि भारत सरकार जो है इस कंपनी को, स्टेट रिफाइनर bpcl को प्राइवेटाइज करने के लिए जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उसमें कुछ बदलाव करना चाहती है। उसमें बदलाव क्यों करना चाहती है आपको पता है? बदलाव इसलिए करना चाहती है क्योंकि उसको भी पता है कि जहां एक तरफ दुनिया रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की तरफ बढ़ रही है, फॉसिल फ्यूल से दूर जा रही है, वहीं bpcl के प्राइवेटाइजेशन को लेकर के डेफिनेटली लोगों का इंटरेस्ट कम होता हुआ दिख रहा है। लोग क्यों चाहेंगे फॉसिल फ्यूल्स की तरफ जाना? अगर इसका उल्टा हो रहा होता तो अभी तक ये प्राइवेटाइज भी हो चुका होता। आइए इसके ऊपर डिटेल में चर्चा करते हैं एक छोटी सी आर्टिकल के माध्यम से। आप यहाँ देख सकते हैं, government may revise terms of sale of BPCL privatisation. दोस्तों देखिए, भारत सरकार को अपने फिस्कल डेफिसिट को हटाने के लिए या उसको ख़त्म करने के लिए पब्लिक सेक्टर की जो कंपनीज हैं इसके अंदर डिसइन्वेस्टमेंट करना पड़ रहा है, डाइवेस्टमेंट करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि भारत सरकार के पास ये फिस्कल डेफिसिट क्यों बना हुआ है, ये आया कहाँ से? क्या भारत सरकार टैक्स नहीं लेती है? इतना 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 ज़्यादा ज़्यादा टैक्स जाता है सरकार को हर तरीके से कि कंपनियां परेशान हो चुकी हैं टैक्स दे दे करके, लोग इनकम टैक्स रिटर्न भर भर के परेशान हो चुके हैं। उसके बावजूद भी फिस्कल डेफिसिट क्यों है?
इस तरीके से अगर फिस्कल डेफिसिट को बनाए, ख़त्म करने के लिए आप आज इन कंपनियों को तो बेच करके चलो फिस्कल डेफिसिट आप हटा दोगे, ख़त्म कर लोगे, कल को आपकी यही नीयत रहेगी, यही आदत रहेगी, तो फिस्कल डेफिसिट जैसे आज आपने बनाया है वैसे कल भी बनेगा, और कल आपके पास ये कंपनियाँ नहीं रहेंगी बेचने के लिए, तो आप क्या बेचोगे, क्या बेच करके फिस्कल डेफिसिट ख़त्म करोगे यार? आपको सरकार को ये बात सोचनी चाहिए, और आप लोगों को क्या इसमें लॉजिक नहीं लगता? आप लोग ज़रा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि यहाँ पे सीधा सा सवाल है कि अगर पिछले या अभी तक के एग्जिस्टिंग फिस्कल डेफिसिट को ख़त्म करने के लिए आप डिसइन्वेस्टमेंट का सहारा ले रहे हो, कल को आपके हाथ से कंपनियाँ रहेंगी नहीं तो आप क्या बेचोगे, क्या बेच करके फिस्कल डेफिसिट ख़त्म करोगे? क्योंकि अगर आज फिस्कल डेफिसिट आप क्रिएट कर रहे हो तो कल को भी आप क्रिएट करोगे, क्योंकि आपकी नियति ऐसी है, आप चलाना ही नहीं जानते हो सिस्टम को अच्छे से, बैठ चुके हो लेकिन चलाना नहीं जानते हो, फिस्कल डेफिसिट श्रीलंका बना दोगे इंडिया को एक तरीके से। ये बात एब्सोल्युटली डाइजेस्टेबल नहीं है कि आप फिस्कल डेफिसिट को ख़त्म करने के लिए आप डिसइन्वेस्टमेंट का सहारा ले रहे हैं, डाइवेस्टमेंट का सहारा ले रहे हैं। ये स्टेट रन पीएसयूज को बेच करके, ये पब्लिक एसेट्स हैं, आप पब्लिक एसेट्स को बेच करके देश का कर्जा ख़त्म कर रहे हो, this is absolutely not digestible. ये बात जो है सरकार को बहुत अच्छे से समझनी चाहिए। बहरहाल इसके ऊपर मैं चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो डाइवेस्टमेंट का जो मुद्दा है वो इसी से जुड़ा हुआ है, फिस्कल डेफिसिट से, इसीलिए मुद्दा जुड़ा था तो मैंने आपसे इसके ऊपर बातचीत करी। लेकिन यहाँ पे अब सरकार के सामने चुनौती ये है कि bpcl जैसी कंपनी को बेचने के लिए चने चबाने पड़ रहे हैं सरकार को। किसके? लोहे के चने चबाने पड़ रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि एक तरफ दुनिया रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की तरफ ट्रांजिट कर रही है, दूसरी साइड फिस्कल डेफिसिट सॉरी जो फॉसिल फ्यूल्स है, फॉसिल फ्यूल से लोग दूर जा रहे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की तरफ बढ़ रहे हैं। अगर इसका रिवर्स हो रहा होता, फॉसिल फ्यूल्स की तरफ लोग बढ़ रहे होते, रिन्यूएबल एनर्जी से दूर जा रहे होते, तो bpcl की वैल्यूएशन आज बहुत ज़्यादा बढ़ रही होती। आज की डेट में 52.98% के आसपास की हिस्सेदारी भारत सरकार की है, जिसकी करस्पॉन्डिंग वैल्यू जो है 45,000 करोड़ रुपए है। ये 45,000 करोड़ रुपए से कहीं बहुत ज़्यादा इसकी वैल्यूएशन होती सरकार के हाथ में अगर ये बेचती, अगर इसका रिवर्स हो रहा होता, यानी लोग जो है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर से दूर हो रहे होते और फॉसिल फ्यूल्स की तरफ बढ़ रहे होते। लेकिन ऐसा नहीं है, लोग उल्टा चल रहे हैं, लोग इन्वेस्टमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कर रहे हैं रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर। आपको पता ही है, इसके ऊपर मैं फ्रिक्वेंटली चर्चा करता ही रहता हूँ। तो इसीलिए जो ग्लोबल इन्वेस्टर्स हैं वो बहुत ही कम इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। एक वेदांता ही है यहाँ पे इंडिया से जो अकेले दम दिखा रहा है, और वो भी चाहता तो है कि कोई साथ में मिल जाए तो थोड़ा सा लोड कम पड़े, लेकिन फिर भी 12 बिलियन डॉलर की डील जो है वो अकेले खड़े लेने के लिए तैयार है। लेकिन यहाँ पे जो आ, मिस्टर पांडे हैं, ये डी आई पी एम यानी divestment of public asset management जो है, ये जो बॉडी है जो आ, जो बेचती है, सरकार के एसेट्स को ख़रीदती है। इसके जो आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे देख करके ही बता देता हूँ। तो आ, इसके जो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं ये चीज़ आपको बताना चाहूँगा। तो इनकी तरफ से कहा गया है कि जो है आ, इतनी जल्दीबाजी नहीं करेगी सरकार जो है bpcl को प्राइवेटाइज़ करने के लिए, और इसको लेकर के आ, ये जल्दीबाजी नहीं करेगी, रश में नहीं रहेंगे, इसको आराम से बेचेंगे। जब वैल्यूएशन, जब वैल्यू इनको मिलेगी तभी बेचा जाएगा। लेकिन अभी बिडर्स कम है, इसका मतलब ये नहीं कि सरकार इसको बिल्कुल सस्ते में दे दे किसी को भी, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, यहाँ पे बताया जा रहा है कि सरकार को कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस ज़रूर चेंज करनी पड़ सकती है, क्योंकि लोगों का इंटरेस्ट अब बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा तो फिर कैसे चलेगा। और ये शायद इसी वजह से अभी तक जो है अभी भी प्राइवेटाइज नहीं हो पा रहा है, राइट। तो दोस्तों ये है असली कारण इसके प्राइवेटाइज ना हो पाने का। अब सरकार को कोई टर्म्स और कंडीशंस में चेंजमेंट करना पड़ेगा और तभी ये कुछ हो पाएगा। चलिए खैर दोस्तों, अपना ख्याल रखिए। छोटी सी खबर आप लोगों से मैं डिस्कस करना चाहता था। हाँ, ये नाम याद आ गया, तुहिन कांता पांडे, ये DIPM के सेक्रेटरी हैं। इन्होंने department of investment public asset management, ये एक बॉडी होती है सरकार के एसेट्स को खरीदने बेचने के लिए, तो उसके जो सेक्रेटरी की तरफ से बताया गया कि गवर्नमेंट जो है जल्दीबाजी नहीं करेगी इस कंपनी को प्राइवेटाइज़ करने के लिए, क्योंकि जल्दीबाजी में काम जो है खतरनाक ख़राब होता है और उससे सरकार को सस्ते में एकदम बेचना पड़ जाएगा तो फिर सरकार को कुछ मिलेगा भी नहीं। बहरहाल एक चीज़ इसमें मैंने पढ़ करके मेरा एकदम पारा हाई हो गया कि फिस्कल डेफिसिट को फिस्कल डेफिसिट को ख़त्म करने के लिए सरकार ये प्राइवेटाइज़ कर रही है। आपको ये बात पता होनी चाहिए कि सरकार ये प्राइवेटाइज़ क्यों कर रही है। इसी को नहीं, जितने भी और पब्लिक एसेट्स कंपनी है जैसे पीएसयू बैंक्स हो गए, इन सभी को प्राइवेटाइज़ करने के पीछे का कारण ही यही है कि पब फिस्कल डेफिसिट को मैनेज करना चाहती है सरकार। चलिए खैर, उससे जुड़े हुए क्वेश्चंस के ऊपर आप चाहें तो अपना कमेंट बॉक्स में अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकते हैं। Take care friends, see you next time.